हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपके नवरात्रे बड़े हेल्दी रह के निकल रहे होंगे। तो आज एक और मैं आपके लिए व्रत की recipe लेके आ गई हूँ, जो ना आइसक्रीम है ना ही चॉकलेट। तो ये क्या है, चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं इसे। तो इसके लिए मैंने एक कप हंकड़ ले लिया। हंकड़ बनाने के लिए दो कप दही को आप मलमल के कपड़े में डाल के फ्रिज में रख लें। उसके ऊपर कोई भारी वजन रख लें जिससे उसका सारा पानी उससे सेपरेट हो जाए, और फ्रिज में इसलिए रखें कि वो खट्टा ना हो जाए। तो 30 मिनट में ये हमारा हंकड़ रेडी हो जाएगा। अब इसी हंकड़ में मैं स्वाद अनुसार पीसी हुई चीनी डाल रही हूँ। ये सिंपल पीसी हुई चीनी है, आइसिंग शुगर नहीं है। आइसिंग शुगर में कॉर्नफ्लोर मिक्स होता है, तो वो आप इसमें यूज़ ना करें। अब इसी में से मैं दो टेबल स्पून ये बैटर अलग निकाल लूँगी और बाकी के बैटर में हम फ्लेवर डालेंगे। तो उसके लिए मैं कोई एसेंस या कलर नहीं डाल रही हूँ, उसमें मैं ये मैंगो प्यूरे डालूँगी। और जो हमने दो टेबल स्पून अलग निकाला ना, उसमें हम रोज़ एसेंस और रास्पबेरी रेड फ़ूड कलर डाल लेंगे इसमें, इसे भी मिक्स कर लेंगे क्योंकि हम इसको दो फ्लेवर में बना रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको recipe पसंद आए तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट करके भी बताएँ आप कौन सी सिटी से मेरा वीडियो देख रहे हैं, और अगर कोई recipe देखना चाहते हैं तो वो भी बताएँ, मैं ज़रूर ट्राई करूँगी बनाने की। तो अब ये मैंने एयर टाइट बॉक्स ले लिया है। इसमें पहले हम मैंगो प्यूरी वाला बेस डालेंगे और अच्छे से टैप टैप करके सेट कर लेंगे, और उसके ऊपर जो हमने रोज़ वाला तैयार किया था ना, वो बिखेर लेंगे इसको चारों तरफ, और फिर टूथपिक की मदद से ऐसे डिजाइन बना लेंगे हम उस पर, जिससे ये मार्बल इफेक्ट आएगा। और इसको पिस्ता और रोज़ पेटल से डेकोरेट कर लेंगे। फिर हम इसे सेट होने के लिए फ्रीज़र में रखेंगे। फ्रीज़र में रखना है फ्रेंड्स, फ्रिज में नहीं। और अच्छे से इसको कवर कर दें। एयर टाइट बॉक्स होना चाहिए ताकि आइस ना जमे। तो ये देखिए मैंने ओवरनाइट के लिए रखा था और ये कितना अच्छे से सेट हुआ है। तो ये हमारा frozencurd तैयार है फ्रेंड्स। ना तो ये आइसक्रीम है ना ही चॉकलेट। तो आप भी बस व्रत में ये ठंडी ठंडी सी recipe घर पे बनाएं और व्रत को हेल्दी रहते हुए इंजॉय करें। Thank you.